हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल हैस्टेग क्रियेटिव आर्ती पोरवाल दोस्तो मैं हूँ आर्ती और अजह हम बात करेंगे ऐसे स्टेट की जिसने अभी अभी एक अर्जेंट नोटिस निकाला है रिगार्डिंग स्पेशल काउंसलिंग राउंड तो दोस्तो इसके बात करेंगे वेस्ट बंगॉल की गवर्नमेंट और वेस्ट बंगॉल ने अपनी ओफिशल वेबसाइट पर एक नोटिस निकाला है नोटिस रिगार्डिंग स्पेशल काउंसलिंग राउंड अफ आयुश यूजी 2020 तो आयुश काउंसलिंग के तहत यह नोटिस है एस फ्य स्पेशल आयुश कॉंसलिंग राउंड फॉलोड बाई अमैनुवल सेंट्रिलाइज मॉप राउंड विच विल बी फॉर्दर फॉलोड बाई कॉलेज लेवल मॉप राउंड दोस्तों यह बहुत अच्छी न्यूज है कि कुछ सीर्स वेकंट होने के कारण और अल इंडिय कॉंसलिंग से रिलेटेड यह सारी सीटे कुछ स्टेट को दे दी गई है ताकि वो स्टेट अपना एक अलग कांसलिंग करा सके तो इसी तरीके से जो वेस्ट बंगॉल है उसने एक नोटिस निकाला है स्पेशलाइज कांसलिंग के लिए यह बॉप अप राउंड है इट इ में मांक शाल भी 30 परसंटाइल इन रिस्पेक्ट ऑफ के डिडिटेट्स विद बेंचमार्क डिसेबिल्टीज स्पेसिफाइड अंडर दर राइट आफ परसंट विद इसेबिल्टीज उनके 35 परसंट जो है यह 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 यानि अन्रिजर्फ कटागरी के लिए और 30 परसंट वेबसाइट www.wbmcc.nic.in regularly as no personal communication can be made the detailed notice including dates for enrollment and registration will be issued shortly in the counseling website तो दोस्तों यह बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है कि जिन बच्चों को All India quota से सीट नहीं मिल पाई है आयूश कॉंसलिंग के लिए वो स्टेट quota से सीट ले सकते हैं जैसे अभी West Bengal ने यह notice निकाला है बहुत जल्दी आपको इसके registration का जो schedule है वो पता चल जाएगा जैसे ही official website पर schedule आएगा मैं आपको बता दूंगी लेकिन इसका जो cut-off है यह वही मुझे इस अलसों तो बी नोटेट एट कैंडियर्स हुआव रिमेनिंग एड्मिटेट इन मेडिकल और देंटल सीट एगा जिन बच्चों ने मेडिकल या देंटल यह एम बीचों और बीचों की सीट को जोईन किया है तीस जैनवरी तक जो है अगर वो candidate who have been remaining admitted बच्चे हैं जिन्होंने नहीं जोईन किया है किसी भी MBBS और BDS की सीट को who have resigned are not reported या उन्होंने जो candidate resign कर चुके हैं या उन्होंने रिपोर्ट नहीं किया है MBBS BDS के लिए वो इस counselling के लिए allow नहीं होंगे कर चुके हैं चाहिए उनको सीट मिली हो उन्होंने रिजाइन किया हो या उन्होंने रिपोर्ट ना किया हो सीट मिलने पर ऐसे candidate के लिए भी allow नहीं किये जाएंगे not eligible होंगे तो दोस्तों यह बहुत बड़ी नोटीस है तो जो बच्चे आइस कांसलिंग में